कि नमस्कार मेरी चैनल एस्ट्राइज सिंप्लाइट को सब्सक्राइब करने के लिए आप यहां पे क्लिक कीजिए तथा बेल आइकान को अन कर दिजिए जिससे की मेरे वीडियो जब भी अप्लोड होंगे तो आपको उसकी इंफ्रमेशन इतना आ जाएगी धन्यवाद एच्टोलाजी सिंप्लिफैड में आपका स्वागत है। आज हम सुरू कर रहे हैं प्रेम वियाओ के योग कैसे देखे जाते हैं कुणली में उसमें फिर यह देखा जाएगा कि अगर आपका प्रेम वियाओ होगा या नहीं अगर हो गया है तो प्रेम परसंगों में सब पलत प्राप्त होगी यह सब हम आज जानने की हम कोशिश करेंगे तो प्रेम वियाओ के योगों को किस तरह से कुंडली में देखा जाता है वो आज हम मेस लगने के जो जातक और जातिका है उनको अपनी कुंडली में किस तरह से वो देख सकते हैं कि उनका प्रेम वियाओ के योग है वो सफल होंगे या सफल होंगे यह सब की जानकारी देने का हम प्रयास करेंगे तो आप अपनी कुंडली जो भी जाता कर जाती का है वो अपनी कुंडली को देखें और समझने की कोशिश करें प्रयास करें कि किस तरह प्रेम योगों को देखा जाता है तो इसमें जो सूत् के लिए आपको पंचम भाव के स्वामी को देखा जाता है क्योंकि ये प्रनिय सम्मंद का भाव हैं जैसा सबको मालूमी है कि वो साधी का भाव है तो सब्तम भाव और सब्तम भाव के स्वामी को देखा जाता है इसके पश्यादा जो प्रेम जो कराते हैं वो जो कारग्र हैं वो चंद्रमा और शुक्र है तो चंद्रमा और जो शुक्र है उसकी इस्तिति को कुनली में देखे जाती है तो जो भी हम बता रहे हैं ये सब कुल्ली में बलवान होना चाहिए बलवान होने का अर्थ है कि वो कुल्ली में अच्छी स्थिति में हो सूपरभाव में हो उच के हो सवरासी के हो अच्छी जगह बैठे हो तो ये एक अच्छी योग देते हैं तो बलवान गरह हो तो वो अच्छा फल दे देखेंगे किस तरह से इनके योगों को देखा जाए तो इस प्रकाद जैसे अमने बताया हो प्रेय का छुछανदनर आप नरही estás श्ट्रॉंग नहीं होगा आपका मंगल होगा प्राक्रम होगा और वह आपकी इच्छा होगी वह आपका जब इच्छा प्राक्रम आपका बलवान होगा तो चंद्रमा मन बलवान होगा सुक्र जो है वह प्रणाय देता है प्यार देता है तो यह सब बलवान होंगे आपकी प्रेम को व्यहाओं में करने के लिए वह हम आभी योग देखेंगी उसकी आपको जानकारीSu देखेंगी बरस्पती भी इस बीडर को साधी कराता है उसकी इस्थिति अच्छी होना चाहिए अगर आप स्थिर जातक है आज प्रेय्म व्यहाओं के बारे में तो प्रेयं को व्यहाओं के लिए यो हो है उनके लिए आमें देखना पड़ेगा आपको जो इसमें देखना पड़ता है पंचम भाव को देखेंगे और सात्वे भाव को देखेंगे तो इसमें आमको एक तो पंचम भाव और सात्वे भाव के जो राशी परिवर्टन भोती बड़ा महत्पुन है तो इसके लिए आप देखेंगे कि मालो शूर्य और जो सुक्र है एक दुसरी की राशी में आ जाए तो ये एक योग बनाता है, इसके बाद में दूसरा ये कहा गया है कि यूती, अगर पंचम भाव का जो स्वामी सूर्य है और सत्तम भाव का स्वामी मेस लगन में सुक्र है, तो उनकी यूती के कुली में कहीं पर भी होना चाहिए, तो यहां देख सकते हैं सुर्य और सुक्र कि यूती है, तो ऐसी यूती आपकी कुली में कहीं पर भी हो सकती है, वो आपको प्रेम भ्याव कराता है, इसी परकार से आप इन दोनों का दस्टी संबन भी आपको साधी कराएगा, मतलब सूर्य और सुर्य लगन में बैठ जाता है, और वो सत्तम दस्टी से सात्वे कि आपको लगन को भी देख रहा है, तो या इनका सूर्य और सुर्य और सुक्र की द fotos कि दस्टी संबन को ऐसा भी बूल सकते कि मालनों, जैसे सुक्र तो यहां बैठा है, और सुर्य वालनों यहां पर से शुक्र की द्रश्टी आ गई तो हमने बता है राशी परिवर्तन एक दूसरे के भावम बैठना चाहिए या वह एक दूसरे की यूति बनाए सुर्य और सुक्र की जैसी यूति बनाए आपकी या कहीं से भी वह एक दूसरे पर द्रश्टी बनाए जैसे सुर्य यहां बैठके प्राइब या सुरी यहां बेट के यहां से स्थुक्र यहां बैठाव वो तिय के दिसक्र बनाएं, यह जो एक तरग का कांभीनेसं के पांचवे भाह साथे भाह से भाह से बन रहा है वह अगर आपके कुन्ली में बन रहा है मेश लगने के जातक हैं तो आपका प्रेम में लगनेश और सत्त में इसका आपस में इस्तान परवर्तन तथा यूती भी इस योग में साहता करती है इसी तरह से आप जो भाव देखेंगे तो पहला भाव दूसरा भाव पाच्वा सात्वा नौवा और ग्यारा भाव यह भाव में भी अगर सुक्र कहीं पर बैठ जाता है और उनका संबंद इन भावों से बनता है या कहीं से भी तो भी यह एक आपका प्रेमिहाव का योग बनाता है तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि पंचम सब्तम का ऐसा बन सकता है तो वह भी आपको इस तरह के योग बनाता है तो यदि लगनेश जो है वो पंचम ब पर पांचमेश और सत्मेश की यूति हो तो भी यह प्रेम विहाव यूग बनाएगा यह ती लगने से सत्मेश की यूति यूति यह प्रेम विहाव का यूग बना देता है यह थी लगने साथ पंचमेश जो है वो उनकी यूति कहीं पर भी होगी वो भी एक प्रेम व्याव का यूग बनाता है तीस तरह से हम देख रहे हैं कि जब भी संबंध अपरने आप पंचमेश भाव साते भाव से बनता है या आप जैसे प्रेम वाले जो गरह है चंद्रामा और सुक्र चंद्मा से भी अगर सुक्र पंचम जैसे यह चंद्मा आपका है यहां से एक, दो, तीन, चार, पाँचवे में अगर सुक्र बैटा है वो भी प्रेम वियाओ कराता है तिस तरह से आप देख सकते हैं और अगर आपका जो है सुक्र और मंगल की यूती भी अगर अच्छे भाव में होती है तो भी प्रेमियाव करवाती है तो सुक्र मंगल की यूती हो, उनकी सुक्र मंगल की धर्ष्टी संबंद हो, यह सुक्र मंगल जैसे एक साथ बढ़ जाता है, मंगल यहां बढ़ जाता है, तो इस तरह से भी हो सकता है, इनका धर्ष्टी संबंद भी हो सकता है, जैसे मंगल यहां बढ़ जाता है, सुक्र अंगल के दरश्टी भी होगी तो भी वह आपका प्रेम व्याओं कराता है तो इस तरह आप देखते हैं कि प्रेम व्याओं में लगन का पंचमभाव का सब्सक्राइब कराते हैं तो यहां तो अगर हम देखेंगे कि इनकी सप्पmann का पर रहती है अगर हम देख सकते हैं कि अगर प्रसंग के सप्पल्टा रहेगी जबकि यह जो भी हमने बताया वह सब बलवान होंगे अच्छे भाव में स्तित होंगे तो आठेवा वारभाव में हो या ये सूर्य और सुक्र अगर आपके सूर्य से आस्त हो जाए सुक्र तो आपका प्राबलम हो सकता है या ये नीच के हो तथा उन पर कुरूर गरों का प्रभाव कुरूर गरह जो है पंचम भाव पे या पंचम भाव के स्वामी सब्तम भाव सब् सनी मंगल राहू के तू अगर इनके प्रभाव होंगे तो भी यह प्रेम जो परसंग है और साधी है उसमें आपको प्राब्लम आ सकती है तो इस तरह से यह शुक्र भी अगर पिलित हो जाता जैसा भी हमने बताया अलगनेश भी अगर आपका निर्बल है तो यह सब प्रेम ब देखा कि लगनेश अगर जिसे यह चर रासी के हैं तो चर रासी में होने के कारण में का जो सबाव परवत्तन होता रहता तो इसमें भी थोड़ी प्राब्लम आती है लगनेश का निर्बल और नीच होना भी इसको इसमें प्राब्लम क्रेट कराता है तो लगनेश का भी होना चाहिए तो आपने देखा कि किस तरह से आपका संबंद ऐसे बन रहे हैं आपको और ग्यारव में भी अच्छे संबंद बन रहे हैं क्योंकि यहां पर जो भी ग्रह बैठता है वो पंचम भाव को देखता है तो शुक्र अगर यहां बैठ जाता है यह बैठ जाता है तो प्रेम प्रशंग बनता है और ग्रने कर्णी जब भी व्याहों के लिए देखेंगे तो साथमागा स्वामी और कारक जो सुक्र है वो हो करुछ adventures के लिए और सत्पास स्वामी और कारक ब्रस्पति आगा विस्तिफिजात क्यों आगर अच्छी स्थिती में होंगे टो वह साधी में Convert होते हैं अच्छी स्थिति मतले वह केंद्र में वह intermittentre in ौाहिके हों तो वह अच्छी इस्थिति कहलाती हैं تو साधी में Convert हो जाता है हमने कहने का अर्ष्थ है कि सात्म wow जो विहाओ का घर है सात्य भाव का स्वामी जो है जैसा सुक्र है और कारक भी शुक्र है अगर वह जहिंशाय भर्सपती है या इस्तिरीजाति का कारक है अधिनकी स्थिति जैसे अच्छी जित्ति होगी अगर कुंडली में तो वो यहाँ जो है जो प्रिव्याँ हुआ है वो अच्छा चलेगा अपन्तु यही सत्तम सामी सुक्र ब्रस्पति छी आठ बारह में हो नीच के हो अस्त हो और कुरूर घ्रह जो सनी राहु के तु मंगल के प्रभाह में होंगे तो प्र फिर वो साधी के बाद में प्राव digging आ जाती है तो अच्छा योग एह हुआ कि सांचमभाव सत्तम हो के स्वामी सुक्र मंगल यह जित्वी अच्छी इस्तिती में होंगे वह प्रइम कराइंगे तथा वह्यावमें परमीट होने के लि सम्बन भी नहीं हो पन तो सुक्र की स्थित्टी अगर कुड़िø में पंचम भाव में हो सथ्देम नवम हमें गयारव भाव में हो तो भी ओंज आधी जो प्रेयम व्याओ करा देतें कि सुक्र साधी के कारेकं दिलिवे साल कि दो में अच्छे होने से अगर वो सत्तम भाव सो कनेक्शन नहीं भी बन रहा है, पाँचे भाव के स्वामी का या जो भी है, तो भी वो आपको प्रेम व्याओ करा देंगे, क्योंकि शुक्र साधी का कारक है, अगर वो सत्तम भाव से संबंध पंचम भाव का नहीं भी बन रहा है, तो भरस्ति के अच इस तरह विखाव होने के लिए आपको कंडिशन बताई बढ़ना उप्यार होने के लिए हमने बताया कि इस तरह से आपको देख सकते हैं पंचमबा पंचमबा सामी शुक्र चंळनमां यह देखा मंगल जो है आपका अगर अपने सास होगा तो वही इसमें आगे बढ़ेंगा चंदमां मन का कार यह अच्छा बलवान होगा तो यह आगे बढ़ता हो चाल जो साधी करा देता है। साधी होने के बार ने के बाद में उसको चलाने के लिए अगर वह असपल हो सकती है। अगर जो सपन्चमा नेज के हो अस्तो वक्रियों तथा उन पर सुप परभाव नहीं हो और हो पापी गरह हो के तो सनी का आधी का परभाव होगा। तो वो साधी फिर चलती नहीं है तो इस तरह आपको संचित दांकर देने का प्रयाश किया है आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप अपने कुंडली में सब्सक्राइब कीजिए इसको लाइक कीजिए और आप टेलिफून से प्रामर्स प्राप्ट करना चाहते हैं तो मामली दक्षा देखिए आप टेलिफून से प्रामर्स भी प्राप्ट कर सकते हैं और इस तरह से मेरी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इसकी लिंक हमने दि तो आपको और भी जो सरलता होगी सब चीजों को समझने के लिए तो इस तरह से आपने मेरा वीडियो देखा इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद झाल झाल